हाय हेलो बच्चों, मैं हूं हेमंत शर्मा, आपका स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल Paper Hacker पर। बच्चों तो बच्चों देखेंगे आज की इस वीडियो में हम आपके लिए क्या लेके आए हैं। आज की इस वीडियो में बच्चों हम आपके लिए लेके आए हैं बीए का, ठीक है। तो बच्चों देखेंगे आज की इस वीडियो में हम BA पार्ट थर्ड ईयर वालों के लिए, बीए पार्ट थर्ड ईयर वालों के लिए हिस्टोरी का पेपर लेके आए हैं, जो कि सेकंड पेपर है, ठीक है। हिस्टोरी का सेकंड पेपर है। तो बच्चों इसमें हम आपके लिए बता दें, इसमें वीडियो भाग फर्स्ट में हमने एक से लेके 75 तक क्वेश्चन करवाए हैं वीडियो भाग फर्स्ट में, ठीक है। अब 76 से आगे जो क्वेश्चन है वो हम आपको करवाने वाले हैं वीडियो भाग टू में, ठीक है। वीडियो भाग टू में हम 75 से आगे क्वेश्चन करवाने वाले हैं, जो कि वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लाए हैं आपके लिए, ठीक है। तो हम अगर आप हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं बच्चों, तो कृपया करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और आने वाली जो वीडियोस हैं वो आप तक सबसे पहले पहुंचे, ठीक है बच्चों। तो इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, जो कि हमारे आने वाली वीडियोस और नोटिफिकेशन जो है वो आप तक सबसे पहले पहुंचेंगे बच्चों, ठीक है। और हम आपके लिए एक बात बता दें, इसकी जो पीडीएफ है वो हमने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया, वहां से आप पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। पीडीएफ को डाउनलोड करके भी पढ़ सकते हैं बच्चों, ठीक है। तो देखते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन पहला हमारा क्या रहने वाला है इसमें, इसमें पहला क्वेश्चन हमारा क्या दिया है, पहला क्वेश्चन दिया है पश्चिमी सभ्यता की अनावत अवनात प्रसिद्ध पुस्तक के लेखक कौन है। तो जल्दी से बताएंगे इसका राइट आंसर क्या रहेगा, इसका राइट आंसर क्या रहेगा बच्चों। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर का इसका राइट आंसर रहेगा ओसवाल्ड स्पेंगलर, ओस्टवाल्ड स्पेंगलर इसका राइट आंसर रहेगा बच्चों, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, जर्मनी जर्मनी की बाइबल किस पुस्तक को कहा जाता है। तो जर्मनी की बाइबल किस पुस्तक को कहा जाता है, जल्द से राइट आंसर बताएंगे बच्चों। इसको राइट आंसर बताएंगे बच्चों, इसमें क्या रहने वाला है। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहने वाला है वो क्या रहने वाला है बच्चों, ऑप्शन नंबर का मेरा संघर्ष इसका राइट आंसर रहने वाला है। लास्ट तक पूरी वीडियो को देखिएगा बच्चों, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहने वाले हैं इस वीडियो में, ठीक है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रखे गए हैं आपके लिए, जो कि आने ही वाले हैं, ठीक है। तो देखते हैं अगला नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है हिटलर का जन्म कब और कहां हुआ था। तो हिटलर का जन्म जो है वो कब हुआ था और कहां हुआ था, तो जल्दी से बताएंगे इसका राइट आंसर क्या रह सकता है बच्चों, क्या रह सकता है इसका राइट आंसर बच्चों। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रह सकता है वो क्या है, ऑप्शन नंबर का, ठीक है, ऑस्ट्रिया, 20 अप्रैल अठारह सौ नवासी में ऑस्ट्रेलिया में ऑस्ट्रिया में हुआ था। कब हुआ था, 20 अप्रैल अठारह सौ नवासी में हुआ था, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, नाजी सरकार की घोषणा कब हुई, नाजी सरकार की घोषणा कब हुई थी, तो जल्दी से बताएंगे इसका राइट आंसर क्या रह सकता है। इसका राइट आंसर जो रह सकता है बच्चों वो क्या रह सकता है, ऑप्शन नंबर का, ठीक है, ऑप्शन नंबर का इसका राइट आंसर रह सकता है चौदह जुलाई सन उन्नीस सौ तैंतीस ईस्वी, चौदह जुलाई सन उन्नीस सौ तैंतीस ईस्वी इसका राइट आंसर रह सकता है बच्चों, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, हिटलर ने अपना प्रचार एवं जनमत स्त्री जनमत मंत्री किसको नियुक्त किया, तो जल्दी से बताएंगे इसका राइट आंसर क्या रह सकता है, इसका राइट आंसर क्या रह सकता है बच्चों, जल्दी से। तो बच्चों देखेंगे इसका जो राइट आंसर रह सकता है वो क्या रह सकता है, ऑप्शन नंबर का, ठीक है, दस जनवरी सन उन्नीस सौ बीस, दस जनवरी सन उन्नीस सौ बीस इसका राइट आंसर रह सकता है वो, सॉरी ऑप्शन नंबर क्या रह सकता है इसका बच्चों।
क्या दिया है, हिटलर ने अपना प्रचार एवं जनमत स्त्री जनमत मंत्री किसको नियुक्त किया? तो बच्चों इसका जो राइट आंसर रह सकता है वो क्या रह सकता है? ऑप्शन नंबर गा, doctor doctor Goebbels, doctor Goebbels इसका राइट आंसर रह सकता है बच्चों, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, राष्ट्र संघ की उत्पत्ति कब हुई? तो राष्ट्र संघ की उत्पत्ति बच्चों कब हुई थी? तो इसमें जो राइट आंसर रहेगा बच्चों क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर का 10 जनवरी सन 1920 ईस्वी को हुई थी। इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर का, ठीक है, ऑप्शन नंबर का, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, मुसोलिनी ने किस दल का निर्माण किया? मुसोलिनी, मुसोलिनी ने किस दल का निर्माण किया था? तो बच्चों जल्दी से बताएंगे इसका राइट आंसर क्या रह सकता है बच्चों, इसका राइट आंसर क्या रह सकता है? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा बच्चों भी क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर का, काली कुर्ती, काली कुर्ती इसका राइट आंसर रहेगा बच्चों, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काली कुर्ती इसका राइट आंसर रहेगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, युवा तुर्कों ने किसका निर्माण किया? तो जल्दी से बताएंगे बच्चों राइट आंसर इसका क्या रहने वाला है। इसका राइट आंसर बच्चों क्या रहने वाला है, जल्दी से जवाब देंगे। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर बच्चों रहेगा वो क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर का रहेगा, संगठन और सुधारकों का दल, संगठन और सुधारकों का दल इसका राइट आंसर रहेगा बच्चों, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रथम प्रथम बल्कान युद्ध किस संधि से समाप्त हुआ? प्रथम बल्कान युद्ध किस संधि से समाप्त हुआ? तो जल्दी से बताएंगे इसका राइट आंसर क्या रहेगा। इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है बच्चों? तो ऑप्शन नंबर गा इसका राइट आंसर रहने वाला है बच्चों, लंदन, लंदन इसका राइट आंसर रहेगा बच्चों, ठीक है। तो अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रथम विश्व युद्ध कब प्रारंभ, कब आरंभ हुआ? तो कब आरंभ हुआ था प्रथम विश्व युद्ध? जल्दी से बताएंगे इसका राइट आंसर क्या रह सकता है बच्चों। तो बच्चों देखते हैं इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर गा इसका राइट आंसर रहेगा सन उन्नीस सौ चौदह, सन उन्नीस सौ चौदह में हुआ था प्रारंभ, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रथम विश्व युद्ध कब समाप्त हुआ था? तो कब समाप्त हुआ था ये प्रथम विश्व युद्ध? तो जल्दी से बताएंगे इसका राइट आंसर क्या रहेगा बच्चों। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहने वाला है वो क्या है? ऑप्शन नंबर घा, ठीक है, सन 1918 में, सन 1918 में जो है ये युद्ध समाप्त हो गया था, ठीक है। तो अगला नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है बसिए कहाँ स्थित है? बसिए सॉरी बरसाए कहाँ स्थित है? तो बरसाए कहाँ स्थित है? तो जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसका क्या रहेगा। इसका राइट आंसर क्या रह सकता है बच्चों? तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रह सकता है वो क्या रह सकता है? ऑप्शन नंबर गा, फ्रांस, फ्रांस में स्थित है वर्साय, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्र संघ कब स्थापित हुआ? राष्ट्र संघ जो है वो कब स्थापित हुआ था? तो जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसका क्या रहेगा। इसका राइट आंसर क्या रह सकता है बच्चों? तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वो बच्चों क्या रहने वाला है? ऑप्शन नंबर का, ठीक है, ऑप्शन नंबर का इसका राइट आंसर रहने वाला है, प्रथम विश्व युद्ध के बाद, प्रथम विश्व युद्ध के बाद इसका राइट आंसर रहेगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा देश राष्ट्र संघ में सम्मिलित नहीं हुआ? कौन सा देश है जो राष्ट्र संघ में सम्मिलित नहीं हुआ था? तो जल्दी से बताएंगे इसका राइट आंसर क्या रहेगा बच्चों। बच्चों इसका राइट आंसर क्या कौन सा रहने वाला है?
तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहने वाला है वो क्या है? ऑप्शन नंबर खा इसका हो जाएगा राइट आंसर, अमेरिका, ठीक है, अमेरिका इसका राइट आंसर रहेगा बच्चों, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, रूस में रूस में बोल्शेविक क्रांति कब हुई? रूस में बोल्शेविक क्रांति कब हुई थी? तो जल्दी से राइट जवाब देंगे सभी बच्चे, सभी बच्चे राइट जवाब देंगे। इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है? तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहने वाला है वो बच्चों क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर का हो जाएगा, ठीक है, नवंबर सन 1917, नवंबर में सन 1917 ईस्वी, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? बोल्शेविक क्रांति का नेतृत्व किसने किया? बोल्शेविक क्रांति का नेतृत्व किसने किया था? तो जल्दी से बताएंगे इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला बच्चों। बच्चों इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है जल्दी से बताएंगे। तो इसका राइट आंसर जो रहेगा वो क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर का रहेगा, ठीक है, लेनिन, लेनिन इसका राइट आंसर रहेगा बच्चों, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, लेनिन की मृत्यु कब हुई? लेनिन की मृत्यु कब हुई थी, कौन से सन में हुई थी? तो जल्दी से राइट जवाब देंगे सभी बच्चे, सभी बच्चे राइट जवाब देंगे। कौन सा रहने वाला है इसका? देखेंगे इसका जो राइट राइट आंसर रहने वाला है वो क्या है? ऑप्शन नंबर खा, ठीक है, सन 1924, 1924 इसका राइट आंसर रहने वाला है बच्चों, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, हिटलर जर्मनी का प्रधानमंत्री कब बना? हिटलर जो है वो जर्मनी का प्रधानमंत्री कब बना बच्चों? राइट जवाब देंगे सभी बच्चे, राइट जवाब देंगे। कौन सा आंसर रहने वाला है, कौन सा आंसर रहने वाला है जल्दी से बताएंगे। तो दो देखेंगे बच्चों इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर खा रहेगा, ठीक है, सन 1833 ईस्वी, सॉरी ऑप्शन खा सन 1932, सन 1932 इसका राइट आंसर रहेगा, ठीक है, सन 1932 इसका राइट आंसर रहेगा बच्चों, ठीक है। तो अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या दिया है बच्चों? नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है मुसोलिनी कब पैदा हुआ? मुसोलिनी, ठीक है, मुसोलिनी कब पैदा हुआ था? तो जल्दी से बताएंगे इसका राइट आंसर क्या रहेगा, इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है मुसोलिनी का? तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहने वाला है वो क्या है? ऑप्शन नंबर घा, ठीक है, सन 1835 ईस्वी में इसका जन्म हुआ था, ठीक है। तो अगला नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ने से पहले जल्दी से क्लास को शेयर करते रहेंगे, क्लास को शेयर करना और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें बच्चों, ठीक है। तो अगला देखते हैं, इटली में फासिस्ट पार्टी की स्थापना कब हुई? इटली में फासिस्ट पार्टी की स्थापना कब हुई थी? तो जल्दी से बताएंगे। राइट आंसर इसका क्या रहेगा? तो देखेंगे राइट आंसर जो रहेगा वो क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर का, ठीक है, मार्च 1919 में, ठीक है, मार्च 1919 में इसका राइट आंसर रहेगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रथम विश्व युद्ध से पहले मुसोलिनी के दल को क्या कहा, दल का क्या नाम था? यानी कि प्रथम विश्व युद्ध से पहले मुसोलिनी के दल का क्या नाम था? तो जल्दी से बताएंगे इसका राइट आंसर। इसका राइट आंसर देखेंगे तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर गा, ठीक है, ऑप्शन नंबर गा रहेगा, कम्युनिस्ट, कम्युनिस्ट दल, कम्युनिस्ट दल इसका राइट आंसर रहेगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, द्वितीय विश्व युद्ध कब शुरू हुआ? द्वितीय विश्व युद्ध कब शुरू हुआ था? तो जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसका क्या रहेगा।
तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर घा, ठीक है, 1935, 1935 इसका राइट आंसर रहेगा, ठीक है, सॉरी उन्नीस सौ उनतालीस, ऑप्शन नंबर घा इसका राइट आंसर रहेगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर घा इसका राइट आंसर रहेगा बच्चों, ऑप्शन नंबर घा, ठीक है, सन उन्नीस सौ उनतालीस, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है? संयुक्त राष्ट्र संघ कब स्थापित हुआ? संयुक्त राष्ट्र संघ कब स्थापित हुआ था? तो जल्दी से बताएंगे, राइट जवाब देंगे सभी बच्चे, सभी बच्चे राइट जवाब देंगे, क्या आंसर रहने वाला है इसका? तो देखेंगे बच्चों इसमें जो हमारा राइट आंसर रहने वाला है वो क्या है? ऑप्शन नंबर ग इसका राइट आंसर रहने वाला है, द्वितीय विश्व युद्ध के बाद, ठीक है, ऑप्शन नंबर ग इसका राइट रहेगा, द्वितीय विश्व युद्ध के बाद। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। जल्दी से क्लास को शेयर करते रहिएगा सभी बच्चे, लाइक करते रहिएगा वीडियो को, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें बच्चों, ठीक है। और इसके जो है, इसके लिंक जो है वो हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, वहां से आप पीडीएफ को डाउनलोड करके भी पढ़ सकते हैं, ठीक है बच्चों। तो पीडीएफ को डाउनलोड करके भी पढ़ा जा सकता है इसको, ठीक है। तो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। अठारह सौ इकहत्तर ईस्वी के बाद जर्मनी का राजा कौन था? अठारह सौ इकहत्तर के बाद में जर्मनी का राजा कौन था? तो जल्दी से बताएंगे राइट आंसर क्या रहेगा इसका। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा बच्चों भी क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर खा रहेगा, विलियम फर्स्ट, विलियम फर्स्ट इसका राइट आंसर रहेगा, विलियम प्रथम, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, बर्लिन कांग्रेस कब स्थापित हुई? बर्लिन कांग्रेस जो है वो कब स्थापित हुई थी? तो जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसका क्या रहेगा बच्चों, इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है? तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहने वाला है वो क्या रहने वाला है बच्चों? ऑप्शन नंबर घा, ठीक है, ऑप्शन नंबर घा इसका राइट आंसर रहेगा अठारह सौ अठहत्तर में। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, अठारह सौ अड़तालीस ईस्वी की क्रांति के उपरांत लुई फिलिप के इंग्लैंड भाग जाने के बाद समाजवाद नेता लामार्टिने ने किस सरकार की घोषणा की? तो जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसका क्या रहेगा, इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है बच्चों? तो बच्चों देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहने वाला है वो क्या है? ऑप्शन नंबर गा, गणतंत्र, गणतंत्र इसका राइट आंसर रहेगा बच्चों, ठीक है, गणतंत्र इसका राइट आंसर रहेगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, लुई फिलिप के समय फ्रांस में कौन सा शासन प्रचलित था? लुई फिलिप के समय फ्रांस में कौन सा शासन प्रचलित था? तो जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसका क्या रहेगा, इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है बच्चों? तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहने वाला है क्या है? ऑप्शन नंबर घा, राजतंत्र, राजतंत्र इसका राइट आंसर रहेगा बच्चों, ठीक है, राजतंत्र इसका राइट आंसर रहेगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, फ्रांस में 19 दिसंबर 1948 ईस्वी को राष्ट्रपति के चुनाव में निम्न में से कौन सा व्यक्ति उम्मीदवार नहीं था? तो जल्दी से बताएंगे कौन सा व्यक्ति उम्मीदवार नहीं था। राइट क्वेश्चन, जल्दी से राइट आंसर बताएंगे सभी बच्चे, जवाब देंगे राइट आंसर क्या रहने वाला इसका। तो देखेंगे बच्चे इसको जो राइट आंसर देखेंगे इसका राइट आंसर क्या रह सकता है? ऑप्शन नंबर घा, सम्राट मेटरनिख, सम्राट मेटरनिख जो है वो राइट आंसर रहेगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, 19 दिसंबर 1948 ईस्वी के राष्ट्रपति चुनाव के दौरान किसको जनता ने अपना राष्ट्रपति चुना? तो किसको चुना था? तो जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसका क्या रहेगा, इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है बच्चों?
तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहने वाला वो क्या है? ऑप्शन नंबर खा, ठीक है, ऑप्शन नंबर खा इसका राइट आंसर रहेगा। Louis Napoleon third, Louis Napoleon third इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर खा, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन, नेपोलियन ने राष्ट्रपति पद कब ग्रहण किया? जल्दी से बताएंगे, राइट जवाब देंगे सभी बच्चे, राइट जवाब देंगे, कौन सा आंसर रहने वाला है इसका? तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहने वाला बच्चों वो क्या है? ऑप्शन नंबर गा इसका राइट आंसर रहेगा, 20 नवंबर सन 1848, 20 नवंबर सन 1848 का राइट आंसर रहेगा बच्चों, ठीक है। अगला देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है बच्चों? नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, मैं आपके सामने एक सिद्धांत, एक कारण तथा एक पराजय रखता हूं। मैं सिद्धांत है जनता की प्रभु प्रभुसत्ता, कारण है एक साम्राज्य और पराजय है वाटरलू की। किसने कहा? ये तो जल्दी से बताएंगे राइट आंसर जल्दी से। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चों, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आने वाले क्वेश्चन है, तो जल्दी से बताएंगे इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहने वाला बच्चों वो क्या है? ऑप्शन नंबर गा, ठीक है, नेपोलियन तृतीय, नेपोलियन तृतीय इसका राइट आंसर रहने वाला बच्चों, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रपति लुई नेपोलियन ने नवीन संविधान कब लागू किया? तो जल्दी से राइट जवाब देंगे सभी बच्चे, राइट जवाब देंगे। क्या रहने वाला है इसके, इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है बच्चों, जल्दी से जवाब देंगे। तो देखेंगे बच्चों इसका जो राइट आंसर रह सकता है हमारा वो क्या रह सकता है? ऑप्शन नंबर का, ठीक है, ऑप्शन नंबर का इसका राइट आंसर रह सकता है। चौदह जनवरी सन अठारह सौ बावन ईस्वी इसका राइट आंसर रह सकता है, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, फ्रांस ने नेपोलियन थर्ड ने कब द्वितीय गणतंत्र समाप्त किया? तो फ्रांस से नेपोलियन थर्ड ने कब द्वितीय गणतंत्र समाप्त किया? तो जल्दी से बताएंगे इसका राइट आंसर क्या रहेगा। इसका राइट आंसर क्या रहेगा बच्चों? तो ऑप्शन नंबर खा इसका राइट आंसर रहेगा, दो दिसंबर सन अठारह सौ बावन ईस्वी, दो दिसंबर सन अठारह सौ बावन ईस्वी इसका राइट आंसर रहेगा बच्चों, ठीक है। तो अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? मजदूरों की दशा को सुधारने के लिए नेपोलियन तृतीय ने किस सोसाइटी की स्थापना की? किस सोसाइटी की स्थापना की? तो जल्दी से बताएंगे राइट आंसर क्या रहेगा इसका। इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है? तो देखेंगे बच्चों इसका जो राइट आंसर रहने वाला है वो क्या रहने वाला है? ऑप्शन नंबर गा, ठीक है, ऑप्शन नंबर गा इसका राइट आंसर रहने वाला है। Friendly friendly society, friendly society इसका राइट आंसर रहेगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, नेपोलियन तृतीय ने जनता को आर्थिक सहायता प्रदान करने के लिए किन समितियों की स्थापना की? तो जल्दी से बताएंगे कौन सी समिति थी जिनकी स्थापना की। जल्दी से राइट जवाब देंगे सभी बच्चे, सभी जब सभी बच्चे राइट जवाब देंगे कौन सा ऑप्शन रहने वाला है। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहने वाला है वो क्या है? ऑप्शन नंबर का, सहकारी समिति, सहकारी समिति इसका राइट आंसर रहने वाला है, ठीक है बच्चों। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहने वाला हमारा? नेपोलियन थर्ड के समय के उप प्रसिद्ध लेखक का नाम बताइए जो नेपोलियन थर्ड के विरुद्ध लिखता है। तो क्या लिखता है? जल्दी से राइट आंसर इसका क्या रहेगा? इसका राइट आंसर क्या रहेगा? जल्दी से बताएंगे राइट आंसर।
तो देखेंगे बच्चों इसका जो राइट आंसर रह सकता है हमारा क्या रह सकता है? ऑप्शन नंबर गा, ठीक है, ऑप्शन नंबर गा इसका राइट आंसर रह सकता है, विक्टर ह्यूगो, विक्टर ह्यूगो इसका राइट आंसर रह सकता है, ठीक है बच्चों। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या रहने वाला है? वाटरलू का युद्ध कब हुआ? वाटरलू का युद्ध कब हुआ? तो जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसका क्या रहने वाला है बच्चों। जल्दी से जवाब देंगे सभी बच्चे, सभी बच्चे जवाब देंगे जल्दी से। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रह सकता है बच्चों को क्या रह सकता है? ऑप्शन नंबर खा, 18 जून सन 1815 ईस्वी को, 18 जून 1815 को ये हमारा राइट आंसर रहेगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, नेपोलियन की मृत्यु कब हुई? नेपोलियन की मृत्यु कब हुई थी बच्चों? जल्दी से बताएंगे, राइट जवाब देंगे सभी बच्चे, सभी बच्चे राइट जवाब देंगे। नेपोलियन की मृत्यु कब हुई? तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा बच्चों को क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर खा, ठीक है, 5 मई सन 1821 ईस्वी में नेपोलियन की मृत्यु हुई थी, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, वियना सम्मेलन की अध्यक्षता किसने की? वियना सम्मेलन की अध्यक्षता किसने की? जल्दी से राइट जवाब देंगे सभी बच्चे, जल्दी से बताएंगे, जल्दी से सभी बच्चे बताएंगे वियना सम्मेलन की अध्यक्षता किसने की? तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर घ रहेगा, मेटरनिख, मेटरनिख ने की थी, इसका राइट आंसर रहेगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? वियना सम्मेलन में ब्रिटिश सरकार का प्रतिनिधित्व किसने किया? वियना सम्मेलन में ब्रिटिश सरकार का प्रतिनिधित्व किसने किया? तो जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसका क्या रहेगा बच्चों, इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है हमारा? तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर गा, ठीक है, ऑप्शन नंबर गा रहेगा, केसलरे, केसलरे ने किया, केसलरे, ठीक है, तो केसलरे इसका राइट आंसर रहेगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, वियना सम्मेलन के समय ऑस्ट्रेलिया का सम्राट कौन था? वियना सम्मेलन के समय ऑस्ट्रेलिया का सम्राट कौन था? तो जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसका क्या रहेगा, इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है बच्चों? तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहने वाला है वो क्या है? ऑप्शन नंबर का, ठीक है, ऑप्शन नंबर का इसका राइट आंसर रहने वाला है फ्रांसिस प्रथम, फ्रांसिस प्रथम इसका राइट आंसर रहने वाला है, ठीक है बच्चों। अगला next question, rights of man के लेखक कौन है? राइट्स ऑफ मैन के लेखक कौन है? तो जल्दी से जवाब देंगे सभी बच्चे, जल्दी से सभी बच्चे जवाब देंगे। राइट आंसर क्या रहने वाला है बच्चों? तो देखेंगे बच्चों इसका जो राइट आंसर रहने वाला है क्या है? ऑप्शन नंबर का, ठीक है, टाटस पेन, टाटस पेन इसका राइट आंसर रहेगा, sorry Thomas Paine, Thomas Paine इसका राइट आंसर रहेगा बच्चों, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या रहने वाला है सभी बच्चे देखेंगे, सभी बच्चे देखेंगे, राइट आंसर बताएंगे। पवित्र संघ किसके मस्तिष्क की उपज थी? तो जल्दी से बताएंगे पवित्र संघ किसके मस्तिष्क की उपज थी, जल्दी से राइट आंसर इसका क्या रहने वाला है? तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहने वाला है बच्चों वो क्या है? ऑप्शन नंबर गा, अलेक्जेंडर प्रथम, अलेक्जेंडर प्रथम इसका राइट आंसर रहेगा बच्चों, अलेक्जेंडर प्रथम इसका राइट आंसर रहेगा, ठीक है। तो अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? पवित्र संघ के घोषणा पत्र में किस देश ने हस्ताक्षर नहीं किए? तो जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसका क्या रहने वाला है, इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है बच्चों?
तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर घा, इंग्लैंड इसका राइट आंसर रहेगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, वियना की संधि कब हुई? वियना की संधि कब हुई थी? तो कौन से सन में हुई थी बच्चों? तो जल्दी से बताएंगे, राइट जवाब देंगे सभी बच्चे, सभी बच्चे राइट जवाब देंगे। कौन सा ऑप्शन रहने वाला है इसके? तो देखेंगे बच्चों इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर का इसका राइट आंसर रहेगा, सन 1815 ईस्वी, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, मॉन्टेस्क्यू, मॉन्टेस्क्यू की प्रसिद्ध पुस्तक का नाम क्या था? मॉन्टेस्क्यू की प्रसिद्ध पुस्तक का नाम था क्या था? जल्दी से बताएंगे, राइट आंसर बताएंगे जल्दी से। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर खा, ठीक है, ऑप्शन नंबर खा रहेगा सामाजिक समझौता, सामाजिक समझौता इसका राइट आंसर रहेगा बच्चों, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है? यदि रूसो नहीं होता तो फ्रांस की क्रांति भी नहीं होती, यह कथन किसका है? यह कथन किसका है? जल्दी से बताएंगे, राइट जवाब देंगे सभी बच्चे, सभी बच्चे राइट जवाब देंगे। कौन सा ऑप्शन रहने वाला है इसमें? तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर गा रहेगा, नेपोलियन का, ठीक है। किसका कथन है? नेपोलियन का है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्रांति का पुत्र किसे कहा गया? क्रांति का पुत्र किसे कहा गया? जल्दी से बताएंगे, राइट जवाब देंगे सभी बच्चे, सभी बच्चे राइट जवाब देंगे। कौन सा ऑप्शन रहने वाला है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चों। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर का रहेगा, नेपोलियन, ठीक है, नेपोलियन को कहा गया, ऑप्शन नंबर का, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, नेपोलियन जिंदगी के अंतिम दिन कहाँ रहा? नेपोलियन जो है वो जिंदगी के अंतिम दिन कहाँ रहा? तो जल्दी से बताएंगे, जल्दी से राइट आंसर बताएंगे क्या रहने वाला है। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहने वाला है बच्चों वो क्या रहने वाला है? ऑप्शन नंबर घा, सेंट हेलेना में। कहाँ रहा? सेंट हेलेना में, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? दिदेरो ने किस ग्रंथ को लिखा था? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चों, दिदेरो ने किस ग्रंथ को लिखा था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी से जवाब देंगे सभी बच्चे। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा? विश्वकोश, विश्वकोश इसका राइट आंसर रहेगा, ऑप्शन नंबर गा, ठीक है, ऑप्शन नंबर गा इसका विश्वकोश राइट आंसर रहेगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, शक्ति विभाजन के सिद्धांत का प्रतिपादक था। शक्ति विभाजन के सिद्धांत का प्रतिपादक था कौन था? जल्दी से बताएंगे, राइट आंसर क्या रहेगा इसका? इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है बच्चों? जल्दी से जवाब देंगे। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर का, मॉन्टेस्क्यू, मॉन्टेस्क्यू इसका राइट आंसर रहेगा बच्चों, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, मनुष्य स्वतंत्र पैदा हुआ है परंतु प्रत्येक स्थान पर जंजीरों से जकड़ा हुआ है, किसने कहा? तो जल्दी से बताएंगे किसने कहा, राइट आंसर देंगे सभी, सभी बच्चे राइट जवाब देंगे। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा बच्चों वो क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर का, ठीक है, ऑप्शन नंबर का इसका राइट आंसर रहेगा रूसो, रूसो इसका राइट आंसर रहेगा बच्चों, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, नेपोलियन की महाद्वीपीय व्यवस्था किसने किसके खिलाफ थी? नेपोलियन की महाद्वीपीय व्यवस्था किसके खिलाफ थी? तो जल्दी से जवाब देंगे सभी बच्चे, जवाब देंगे सभी से, सभी बच्चे जल्दी से जवाब देंगे। राइट आंसर क्या रहने वाला है?
तो देखेंगे बच्चों इसमें जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा हमारा? ऑप्शन नंबर घा इंग्लैंड, ठीक है, इंग्लैंड इसका राइट आंसर रहेगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, वाटरलू के युद्ध के बाद नेपोलियन कहां भेजा गया? वाटरलू के युद्ध के बाद नेपोलियन कहां भेजा गया? जल्दी से बताएंगे राइट आंसर क्या रहने वाला है इसका। इसका जो राइट आंसर रहने वाला है बच्चों वो क्या रहने वाला है? ऑप्शन नंबर गा, ठीक है, ऑप्शन नंबर गा इसका राइट आंसर रहने वाला है, सेंट हेलेना का द्वीप, सेंट हेलेना का द्वीप में भेजा गया था, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है? स्पेन के नासूर ने मुझे मार डाला, यह कथन किसका है? स्पेन के नासूर ने मुझे मार डाला, यह कथन किसका है? जल्दी से बताएंगे, राइट जवाब देंगे सभी बच्चे, सभी बच्चे राइट जवाब देंगे। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा? ऑप्शन नंबर खा, ठीक है, ऑप्शन नंबर खा इसका राइट आंसर होगा, नेपोलियन, ठीक है, नेपोलियन इसका राइट आंसर होगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, बिला फ्रैंक संधि किन किन देशों के मध्य हुई? बिला फ्रैंक संधि किन किन देशों के मध्य हुई थी? जल्दी से बताएंगे, राइट जवाब देंगे सभी बच्चे, सभी बच्चे राइट जवाब देंगे इसका। तो ऑप्शन नंबर खा इसका राइट आंसर रहेगा, ठीक है, फ्रांस और ऑस्ट्रिया, फ्रांस और ऑस्ट्रिया इसका राइट आंसर रहेगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, किस युद्ध के उपरांत नेपोलियन तृतीय ने अपनी सेना सहित आत्मसमर्पण किया? आत्मसमर्पण किया, तो जल्दी से बताएंगे, राइट जवाब देंगे सभी बच्चे, क्या आंसर रहने वाला है इसका? इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है? ऑप्शन नंबर का इसका राइट आंसर रहने वाला है, फ्रेंको प्रेशियन युद्ध, फ्रेंको प्रेशियन युद्ध इसका राइट आंसर रहने वाला है, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, नेपोलियन तृतीय किस धर्म का अनुयायी था? नेपोलियन तृतीय जो है वो किस धर्म का अनुयायी था? जल्दी से जवाब देंगे, राइट जवाब देंगे सभी बच्चे। तो देखेंगे इसका जो राइट जवाब होगा वो राइट आंसर होगा वो क्या रहने वाला है? ऑप्शन नंबर का, ठीक है, ऑप्शन नंबर का इसका राइट आंसर रहने वाला है, कैथोलिक धर्म, कैथोलिक धर्म इसका राइट आंसर रहने वाला है, ठीक है बच्चों। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है? नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, फ्रांस की निर्णायक पराजय 1870 ईस्वी में कहाँ हुई? तो जल्दी से बताएंगे राइट आंसर क्या रहने वाला है इसका, इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है बच्चों, जल्दी से जवाब देंगे। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर का रहेगा सेडान, ठीक है, सेडान इसका राइट आंसर रहेगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, फ्रांस में द्वितीय गणराज्य की स्थापना की गई, फ्रांस में द्वितीय गणराज्य की स्थापना की गई, कब की गई थी बच्चों? जल्दी से जवाब देंगे, राइट जवाब देंगे बच्चों। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर खा रहेगा, 4 सितंबर सन 1870 ईस्वी, ठीक है, 4 सितंबर सन 1870 ईस्वी इसका राइट आंसर रहेगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, फ्रांस में तृतीय गणराज्य की स्थापना का कार्य कब हुआ? तो जल्दी से जवाब देंगे, राइट आंसर इसका क्या रहने वाला है? इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है बच्चों? तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहने वाला है वो क्या है? ऑप्शन नंबर का इसका राइट आंसर रहने वाला है सन 1880, सन 1880 इसका राइट आंसर रहने वाला है, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, फ्रैंकफर्ट की संधि किन देशों के मध्य हुई? फ्रैंकफर्ट की संधि किन देशों के मध्य हुई? तो जल्दी से जवाब देंगे, राइट आंसर इसका क्या रहने वाला है? इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है बच्चों? तो ऑप्शन नंबर का इसका राइट आंसर रहने वाला है बच्चों, क्या रहने वाला है? ऑप्शन नंबर का, ठीक है, फ्रा, फ्रांस जर्मनी, फ्रांस जर्मनी इसका राइट आंसर रहने वाला है, ठीक है।
अगला देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या रहने वाला है, आपकी स्क्रीन पे दिया है, फ्रांस की तृतीय गणतंत्र की कार्यपालिका ने किसे पहला प्रधानमंत्री नियुक्त किया? तो जल्दी से बताएंगे इसका राइट आंसर क्या रहेगा। इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है बच्चों, जल्दी से जवाब देंगे। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर हाँ, ठीक है, बूर, बूर्दो, ठीक है, बूर्दो इसका राइट आंसर रहेगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, 1871 ईस्वी से 1914 ईस्वी के काल को विश्व राजनीति के इतिहास में किस युग से जाना जाता है? तो जल्दी से बताएंगे इसका राइट आंसर। इसका राइट आंसर जल्दी से बताएंगे क्या रहने वाला है। तो ऑप्शन नंबर घा इसका राइट आंसर रहने वाला है, सशस्त्र शांति का युद्ध, इसका राइट आंसर रहेगा सशस्त्र शांति का युद्ध, ऑप्शन नंबर घा इसका राइट आंसर रहेगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, मो मोरक्को कांड किस वर्ष हुआ? मोरक्को कांड किस वर्ष हुआ, जल्दी से बताएंगे, जल्दी से बताएंगे बच्चों, मोरक्को कांड किस वर्ष हुआ? तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर का इसका राइट आंसर रहेगा 1905 से 6, 1905 से 6 वर्ष हुआ, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, द्वितीय हेग सम्मेलन कब हुआ? द्वितीय हेग सम्मेलन कब हुआ था, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसका क्या रहने वाला है। इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है बच्चों, तो ऑप्शन नंबर खा इसका राइट आंसर रहने वाला है सन 1907 ईस्वी में, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, 1907 ईस्वी के द्वितीय हेग सम्मेलन के समय रूस का सम्राट कौन था? तो जल्दी से बताएंगे इसका राइट आंसर क्या रहेगा। इसका राइट आंसर क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर गा इसका राइट आंसर रहेगा बच्चों, ऑप्शन नंबर गा इसका राइट आंसर रहेगा निकोलस द्वितीय, निकोलस द्वितीय इसका राइट आंसर रहेगा बच्चों, ठीक है, निकोलस द्वितीय इसका राइट आंसर रहेगा। अगला देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रथम बाल्कन युद्ध कब हुआ? प्रथम बाल्कन युद्ध कब हुआ? तो जल्दी से बताएंगे राइट आंसर, राइट आंसर बताएंगे बच्चों। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर का इसका राइट आंसर रहेगा 1912 ईस्वी में हुआ, 1912 ऑप्शन नंबर का इसका राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, द्वैध संधि कब हुई? द्वैध संधि कब हुई थी बच्चों, जल्दी से राइट जवाब देंगे, जल्दी से राइट जवाब देंगे द्वैध संधि का। तो देखेंगे द्वैध संधि जो है ऑप्शन नंबर खा इसका राइट आंसर रहेगा सन अठारह सौ इक्यानवे में हुई थी, अठारह सौ इक्यानवे में हुई थी, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, प्रथम विश्व युद्ध के समय मित्र देशों के मित्र देशों में कौन कौन से देश सम्मिलित थे? तो जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसका क्या रहेगा। इसका राइट आंसर क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर घा इसका राइट आंसर रहेगा उपयुक्त तीनों, इंग्लैंड, फ्रांस, रूस, ये तीनों थे। ऑप्शन नंबर घा इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन, जर्मनी जर्मनी विश्व युद्ध के समय धुरी राष्ट्र में निम्न में से कौन सा देश सम्मिलित नहीं था? तो जल्दी से बताएंगे राइट आंसर बताएंगे जल्दी से बच्चों, जल्दी से राइट आंसर बताएंगे क्या रहने वाला है इसका। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहने वाला है वो बच्चों क्या है, ऑप्शन नंबर घा इटली, ठीक है, इटली इसका राइट आंसर रहेगा बच्चों, ठीक है बच्चों, इटली इसका राइट आंसर रहेगा बच्चों। तो बच्चों अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आई हो, अच्छी लगी हो तो कृपया करके लाइक करिएगा, शेयर करिएगा बच्चों, ठीक है। और अगर आप हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो कृपया करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, जो कि हमारी आने वाली वीडियोस एंड नोटिफिकेशन जो है वो आप तक सबसे पहले पहुंचे बच्चों, ठीक है।
और बच्चों एक बात बता दें, इसकी जो पीडीएफ है वो हमने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया है, वहां से आप पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं, पीडीएफ को डाउनलोड करके भी पढ़ सकते हैं, ठीक है बच्चों। और बच्चों क्लास को शेयर करते रहिएगा, लाइक करते रहिएगा वीडियो को, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें बच्चों, ठीक है। और एक बार इसको जरूर पूरा देखिएगा, पूरी वीडियो देखिएगा जाइएगा, सभी क्वेश्चन देख के जाइएगा, क्योंकि वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आए हैं, ठीक है, और सभी आने वाले क्वेश्चन है, ठीक है बच्चों। जय हिंद, मिलते हैं एक शॉर्ट ब्रेक के बाद।